देखिए 1971 का जो पाकिस्तान युद्ध हुआ और उसमें बांग्लादेश जब बना तो इंदिरा गांधी एक विजेता बनकर उभरी, उनको संसद में विपक्ष के नेताओं ने भी दुर्गा जी कहा। लेकिन दो ढाई साल बाद जब देश की जो मूलभूत समस्याएँ थी, बेरोजगारी थी, महँगाई थी और भ्रष्टाचार, जब इस पे काबू नहीं आया तो स्वतः स्फूर्त आंदोलन गुजरात से शुरू हुआ, नवनिर्माण समिति का, फिर बिहार में पटना यूनिवर्सिटी के छात्रों ने शुरू किया। और जेपी ने, चूँकि जेपी काफ़ी दुखी रह रहे थे कि आज़ाद भारत में जो समानता और जो सब लोगों को मिलनी चाहिए थी संपन्नता, वो नहीं मिली, तो उन्हों उनके पास जब छात्र गए तो जेपी ने समझाया कि देखिए ये व्यवस्था परिवर्तन करना होगा, इसमें तमाम सिस्टमेटिक चेंज होगा एडमिनिस्ट्रेशन में, पॉलिटिकल कल्चर में, इवन जो सामाजिक कल्चर है जैसे दहेज है, छुआछूत है, मान लीजिए जनेऊ है, इन सब का। तो जेपी ने एक संपूर्ण क्रांति का आह्वान किया, नारा दिया, वो आंदोलन काफ़ी चल निकला और उसमें विपक्षी दल भी शामिल हुए। फिर क्या हुआ कि 12 जून को दो घटनाएँ एक साथ हुई। गुजरात विधानसभा चुनाव में कांग्रेस हार गई और हाई कोर्ट इलाहाबाद ने इंदिरा जी के खिलाफ जजमेंट दिया कि चुनाव में भ्रष्टाचार का, तो उससे इंदिरा जी की बिल्कुल नैतिक जो अथॉरिटी थी रूल करने की, वो उसको चुनौती हो गई, ख़त्म हो गई। लेकिन उसके बावजूद मेरी 14 जुलाई को जेपी से भेंट हुई थी इलाहाबाद में और वो ये कह रहे थे कि भाई मैं इस इंदिरा जी का नैतिक आधार पर त्यागपत्र तो मैंने मांगा है, लेकिन मैं उसमें फंसना नहीं चाहता, मैं बिहार में संपूर्ण क्रांति का जो व्यवस्था परिवर्तन का आंदोलन है उसको गहराई से ले जाना चाहता हूँ, समानांतर सरकार, जनता सरकार वगैरह बनाने के लिए। लेकिन विपक्षी दल मुझे दबाव डाल रहे हैं कि इसमें दिल्ली चल करके और इंदिरा जी के खिलाफ उनकी सत्ता उखाड़ फेंकने के लिए बड़ा आंदोलन छेड़ा जाए। तो उन्होंने कहा मैं नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन जेपी पे दबाव पड़ा और वो 25 जून को गए और जेपी ने वहाँ रामलीला मैदान की रैली में एक हुंकार भरी, इंदिरा जी को ये भी कहा कि वो सत्ता से चिपके रहना चाहती हैं, बावजूद इसके कि उनका जो नैतिक अधिकार ख़त्म हो गया हाई कोर्ट जजमेंट के बाद, और एक सत्याग्रह आंदोलन का ऐलान हुआ। लेकिन उसी रात इंदिरा जी ने बिना कैबिनेट बुलाए अकेले इमरजेंसी लगाने का फैसला किया और राष्ट्रपति ने उसमें फ़ौरन दस्तखत कर दिए। और सुबह होते होते तमाम देश भर के विपक्षी नेताओं को, जेपी और चंद्रशेखर और सबको गिरफ्तार कर लिया गया, अखबारों की बिजली काट दी गई और सेंसरशिप लगा दी गई। उसके बाद फिर तमाम आ, आ, लोगों पे अत्याचार भी हुए, हालांकि कुछ सुधार भी हुए डर की वजह से, जैसे रेले वेले टाइम से चलने लगी, लेकिन इमरजेंसी के दौरान सेंसरशिप से और लोगों के मौलिक अधिकारों के हनन से, यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट ने ये भी दे दी कि साहब इमरजेंसी के दौरान चूंकि फंडामेंटल राइट्स सस्पेंडेड हैं तो जीने का अधिकार भी नहीं, अगर पुलिस किसी को गोली मार दे तो उसके खिलाफ भी रिट नहीं दाखिल हो सकती। तो इस तरह मौलिक अधिकारों के हनन से लोगों में घुटन महसूस हुई और जब अवसर आया, इमरजेंसी ख़त्म हुई, लोकसभा चुनाव हुए तो सरकार बुरी तरह से हार गई।